तो फाइनली गाईज वन प्लस नाइन आर्टी चाइना में कल लॉंच हो गया है और सबसे पहले प्राइस के बारे में अगर आपको बताओ तो 8GB 120, 8GB वाले वेरियन के लिए चाइना में प्राइस आईए दोस्तो 38,000 तो जाहिर सी बात है कि इंडिया में गाईज अब हमें 40,000 के नीचे तो देखने को मिलेगा नहीं क्योंकि चाइना में जो प्राइस होती है उससे 2, 3, 4,000 हमें यहाँ पर प्राइस ज्यादा देखने को मिलती है तो अब दोस्तो 40,000 के ऊपर हमें वन प्लस नाइन आर्टी की इंडिया में देखने को मिलने वाली है और यह फोन दोस्तो इसी महीने साहिद इंडिया में भी लौँ वैसे तो गाइस वनप्लस के जो भी फोन लॉंच होते हैं वह ग्लोबली के साथ-साथ इंडिया में भी लॉंच होते हैं लेकिन इस बार वनप्लस 9RT थोड़ा सा डिले हो चुका है तो बहुत ही जल दोस्तों इंडिया में भी आ जाएगा तो फिलाल दोस्तों यहाँ पर हमा तो फीचेस में दोस्तों ज्यादा कुछ यहाँ पर आपको बदलाव देखने को नहीं मिलता है जो वन प्लस 9R में आपको जो फीचेस मिले थे सेम वही फीचेस यहाँ पर भी आपको मिलते हैं सबसे पहले मैं डिस्प्ले की बात करूँ तो 6.55 इंचिस की यहाँ पर E4 Super AMO क्वालिटी की होती है इसके अलावा एक जो चैंजिस यहाँ पर आपको देखने को मिलता है वह इसके परफॉमस में क्योंकि यहाँ पर आपको इस बार मिलता है कॉलकॉम स्नेबरेगन ट्रिपल एट वाला फ्लैक्शिप प्रोसेसर जबकि वन प्लस 9R में आपको 870 वाला म सिर्फ यही एक बड़ा चैंज आपको इस फोन में देखने को मिलने वाला है बाकि सारे स्पेक्स दोस्तों आपको से मिलते है क्योंकि कैमरा की बात करूं तो पीछे की साइड में तीन कैमरा आपको मिलते है 50 मेगा पिक्सल का अल्ट्रावेड और 2 मेगा पिक्सल का मैक्रो 50 मेगा पिक्सल वाले प्राइमरी में अपको OIS का सपोर्ट मिलता है तो सेम वही 1 प्लस 9 10-10-ार में देखने को मिला था तो साह condemn चैनल को देखने का आप सिंगे Hansen पश्माफ में देखने को मिलता है सिर्फ यहां पर प्रोसेशर में इस बार इंडीया में देखने somehow NACE अब लेट सी के इंडिया में जब यह लॉंच होता है तो कौन-कौन से अलग फीचर के साथ ही आता है तो आज के वीडियो में बस इतना ही अगर वीडियो अच्छा लगा है लाइक जरू कर देना चैनल पर अगर नए थे तो सब्सक्राइब करके जरू जाना आगे भी ऐसे व अगला इंट्रेस्टिंग वीडियो में तब तक के लिए ओल्वेस के स्माइलिंग